दोस्तों, आज के सेशन में हम लोग एक रेडीमेड 3D design को इन्वेलप टूल को यूज़ करके उसको सर्कुलर शेप देंगे। तो दोस्तों चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ करूँगा इस तरीके से, और दोस्तों इसी सर्कल का मैं ऑफसेट ले लूँगा। यहाँ से ऑफसेट टूल लेकर के इन साइड में इस तरह से ड्रैग करूँगा मैं। उसके बाद दोस्तों एक डिज़ाइन मेरे पास रेडी है। मैं यहाँ पे आता हूँ relief क्लिप आर्ट लाइब्रेरी, इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे मेरे पास डिज़ाइन रेडी है। मैं इसको ड्रैग करता हूँ मॉडल पे। अब मैं इस विंडो को बंद करता हूँ। अब दोस्तों देखिए यहाँ पे ये डिज़ाइन जो मेरे पास रेडी है, इसको हमें इस तरह से सर्कुलर में लाना है, यानी इस सर्कल के अंदर इस डिज़ाइन को फिट करना है। तो इसके लिए दोस्तों पहले आपको अपने डिज़ाइन को इस सर्कल से इस सर्कल तक का साइज़ दे देना है। यानी कि अभी देखिए मैं डिज़ाइन को इस तरह से यहाँ पे रख रहा हूँ, तो इस तरह से ये आ रहा है। इसके साइज़ को थोड़ा सा और डिक्रीज़ करना पड़ेगा। तो इस तरह से मैं शिफ्ट दबा करके ड्रैग करता हूँ और इसको रिसाइज़ करता हूँ। अभी ये सही है। तो दोस्तों मैं क्या करूँगा, इसको मैं साइड में रख लेता हूँ और यहाँ पे मैं एक लाइन ड्रॉ करूँगा इस सर्कल के सेंटर से। आप माउस को यहाँ पे लाइए, देखिए ये सर्कल जैसा आइकन आएगा, तो ये सेंटर है इसका। मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और ऊपर इस तरह से कंट्रोल दबाना है स्ट्रेट लाइन के लिए। तो इस तरह से यहाँ पे मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब दोस्तों मैं यहाँ पे आऊँगा ब्लॉक एंड रोटेट कॉपी में और रोटेट कॉपी को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ पे देखिए रोटेट सेंटर, इसको सिलेक्ट करूँगा और इसका सेंटर पॉइंट मैं दे दूँगा यहाँ पे। अब मैं इसको 360 डिग्री में यहाँ पे 8 कॉपीज़ ले लेता हूँ इस तरीके से। अब दोस्तों ये कॉपीज़ मेरे पास आ चुका है, यानी कि हम इस डिज़ाइन को 8 कॉपीज़ में डिवाइड करेंगे, तो इसलिए हमने यहाँ पे 8 कॉपीज़ लिया है। अगर आप इससे ज़्यादा करना चाहते हैं तो ज़्यादा ले सकते हैं, या कम करना चाहते हैं तो यहाँ पे कम ले सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पे इस तरह से ट्रिम कर लूँगा और नीचे वाले को भी ट्रिम कर दूँगा। अब मैं दोस्तों इस वेक्टर को थोड़ा सा मैं साइड में कर लूँगा इस तरीके से, ताकि एक्स्ट्रा जो पार्ट आएगा वो एक दूसरे में ज्वाइंट रहेगा तो सही रहेगा। इसलिए मैं थोड़ा सा इस तरह से ड्रैग करके बाहर कर लूँगा इन दोनों वेक्टर को। इस तरह से आपको नोट पकड़ के बाहर कर लेना है, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये एक दूसरे में इंटरसेक्ट होगा, ज्वाइंट होगा, तो डिज़ाइन सही लगेगा। इन लाइंस को मैं डिलीट कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं है।
अब मैं दोस्तों यहाँ पे आऊँगा Envelope Distortion में, इसका शॉर्ट की कंट्रोल ई है। इसके बाद दोस्तों इस तरह से आपके पास देखिए यहाँ पे तीन ऑप्शंस आएगा, एक ऑटोमेटिक बाउंडिंग बॉक्स और दूसरा है रैप अलोंग सिंगल कर्व, उसके बाद है रैप बिटवीन टू वेक्टर्स। तो हम लोग यहाँ पे इस वाले को यूज़ करने वाले हैं, रैप बिटवीन टू वेक्टर्स। इसको सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों पहला है सेट टॉप कर्व और सेट बॉटम कर्व। तो यहाँ पे मेरा टॉप कर्व ये वाला रहेगा, इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पे आपको वेक्टर के डायरेक्शन को भी ध्यान में रखना है। अभी देखिए इसका डायरेक्शन इस तरफ है तो नीचे वाले का भी डायरेक्शन इसी तरफ होना चाहिए। इसको मैं नीचे सेलेक्ट करता हूँ। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे इसका डायरेक्शन अपोजिट है, तो हमें इसको सेम डायरेक्शन में करना पड़ेगा। राइट क्लिक करके रिवर्स वेक्टर, तो ये देखिए सेम डायरेक्शन में हो गया। अब ये दोनों वेक्टर हमारा रेडी है पाथ के लिए, और मैं इसको सेलेक्ट करूँगा। सेलेक्ट करके यहाँ पे करूँगा डिस्टोर। डिस्टोर करते ही दोस्तों इस तरीके से देखिए आपका डिज़ाइन इस वेक्टर के अंदर फिट हो जाएगा। अगर आप इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो इसको यहाँ पे कैंसिल करके दोबारा वेक्टर को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। तो मैं अभी इसका जो यहाँ पे साइज़ था वो बहुत ज़्यादा था, तो मैं इसको कम करना चाहता हूँ। तो ऑफसेट टूल लेकर के मैं अंदर की तरफ इस तरह से ऑफसेट लेता हूँ। तो देखिए इस तरीके से। अब दोबारा मैं इन्वेलप को क्लिक करूँगा और यहाँ पे फर्स्ट वेक्टर अभी ये वाला सिलेक्टेड है पहले से, तो मैं इसको सेलेक्ट कर दूँगा और फिर से मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट करके डिज़ाइन को डिस्टोर करता हूँ। देखिए इस तरीके से अब इस वेक्टर से यहाँ पे डिज़ाइन फिट हो रहा है। अगर आप लोग इस तरह लाइव चेंजेस करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको इस तरफ लेके आता हूँ और इसको भी मैं थोड़ा सा इस तरफ, ताकि ये जॉइंट में आए ये वाला एरिया। और बीच में इसका कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, ये नोड बन जाएगा। उसके बाद इस तरह से आप ड्रैग कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे भी इसको ड्रैग कर देता हूँ थोड़ा सा इस तरीके से। अब दोस्तों आप जब इससे सेटिस्फाई हो जाएंगे तो यहाँ पे फिनिश कर दीजिए। फिनिश करने के बाद दोस्तों ये डिज़ाइन जो है इस तरह से डिस्टोर हो चुका है। अब दोबारा मैं यहाँ पे ब्लॉक एंड रोटेट कॉपी में आऊँगा और यहाँ पे रोटेट कॉपी करके यहाँ पे रोटेट सेंटर पॉइंट पे हमारा पहले से सेंटर पॉइंट यहाँ पे है, क्योंकि हमने पहले यहाँ पे दे रखा है, तो इसकी ज़रूरत नहीं है अभी। अगर आपने इस डिज़ाइन को कहीं मूव कर लिया है तो फिर आपको ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि हमने इसको मूव नहीं किया है, उसी जगह है। और हम यहाँ पे 360 में यहाँ पे सेम अमाउंट रहेगा जो हमने अभी इसको डिवाइड किया था सर्कल को, और यहाँ पे हम कर देंगे अप्लाई। इसको सेलेक्ट करके इस तरीके से अप्लाई करने के बाद दोस्तों देखिए डिज़ाइन इस तरीके से आपका सर्कुलर शेप में आ जाएगा। अब बीच में यहाँ पे कोई और डिज़ाइन देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। यहाँ से मैं एक डिज़ाइन ले लेता हूँ सेंटर का, ये वाला डिज़ाइन ले लेता हूँ। इसको मैं इस तरीके से सेंटर पे रख लेता हूँ।
शिफ्ट और अल्ट दबा करके आपको यहाँ पे साइज़ इंक्रीज़ करना है, तो ये बोथ साइड में इंक्रीज़ होता है, यानी कि चारों तरफ से आपका साइज़ इंक्रीज़ होगा कुछ इस तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ पे इस विंडो को क्लोज़ कर देता हूँ क्लिप आर्ट वाले को, और मैं यहाँ पे 3D व्यू कर लेता हूँ। हाइट देख लेना है कितना है, तो मैं यहाँ पे इसका हाइट अभी देखिए 19 है। सेंटर वाले का भी हाइट मैं चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे 27 है, तो इसको मैं 20 कर दूंगा ओनली, और उसके बाद अप्लाई। उसके बाद मैं यहाँ पे सबको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करके मैं इंटर प्रेस करूँगा कीबोर्ड से, तो ये पेस्ट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे मेरा डिज़ाइन इस तरीके से रेडी है। तो दोस्तों इस तरह से आप कोई भी डिज़ाइन को सर्कुलर शेप में ला सकते हैं। आई होप दोस्तों आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर आप लोगों के पास कोई सवाल या सुझाव है, कोई क्वेश्चन या क्वायरीज है, तो दोस्तों कमेंट कर सकते हैं। और अगर आप नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकॉन को दबा करके ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर दीजिए, ताकि आगे आने वाली हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम पे मिल जाए। तो दोस्तों चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।